नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं जो मुकाबला होने वाला है Gujrat titains और बेंगलुरु के बीच में, इसके बारे में डिटेल से इस मुकाबले के बारे में इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं। लेकिन यदि आप अभी तक हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और बेल आइकन प्रेस कर देना है, जिससे हमारी लेटेस्ट वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो चलिए बात करते हैं सबसे पहले वेन्यू के बारे में। तो आप यहाँ पर देखोगे ब्रेबॉर्न स्टेडियम मुंबई में मुकाबला होने वाला है। दोस्तों आमतौर पर अच्छी विकेट है बल्लेबाजों के बल्लेबाजों के लिए, लेकिन एक जो लास्ट रिसेंट मुकाबले यहाँ पर हुआ था उसे भी आपने देखा होगा। दोस्तों हम डायरेक्ट चर्चा करते हैं टाटा IPL 2022 के बारे में। यहाँ पर आठ मुकाबले खेले गए हैं, चार चार मुकाबले पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने जीते हैं और चार सेकंड बल्लेबाजी करने वाली टीम ने जीती है। वन एट्टी सिक्स यहाँ पर एवरेज आता है, क्योंकि लास्ट मुकाबला हुआ था ना यहाँ पर, उसमें टीम कॉलेज हुई थी। एवरेज के बाद बात की जाए दोस्तों बॉलरों के बारे में, तो यहाँ पर पेस बॉलर का देखोगे तिरसठ विकेट और स्पिनर ने छत्तीस विकेट निकाले। लेकिन जैसे जैसे दोस्तों मुकाबला आगे होते जा रहे हैं, आपने देखा होगा स्पिनर भी गेम में आते चल रहे हैं। तो दोस्तों स्पिनर को भी हम अवॉइड कर कर नहीं चल सकते। अब हम मैच बाई मैच एनालिसिस देख लेते हैं। आप यहाँ पर देखोगे जो सेकंड मुकाबला यहाँ पर खेला गया था, इसमें छह विकेट और पांच विकेट, मतलब छह विकेट पेस बॉलर ने निकाले थे और पांच विकेट यहाँ पर स्पिनर ने निकाले थे। उसके बाद जो अगला मुकाबला हुआ था सातवां मुकाबला यहाँ पर, तो आठ और दो यहाँ पर स्पिनर बिल्कुल दोस्तों यहाँ पर लगभग फेल हो गए थे। उसके बाद जो अगला मुकाबला हुआ था ग्यारह छः, यहाँ भी स्पिनर ने अच्छी गेंदबाजी की थी। अगले मुकाबले में आप देखोगे सोलहवां मुकाबला यहाँ पर खेला गया था छः और चार। उसके बाद जो उन्नीसवां मुकाबला हुआ था यहाँ पर स्पिनर ने बाजी मारी थी, आठ विकेट और सात विकेट पेस बॉलर ने निकाले थे, आठ स्पिनर ने निकाले थे। जो छब्बीसवां मुकाबला आठ और दो दोस्तों यहाँ पर हुए थे और जो तीसवां मुकाबला हुआ था फिफ्टी फिफ्टी परसेंट विकेट रहे थे। जैसा कि मैंने बोला दोस्तों, जैसे जैसे टूर्नामेंट आगे बढ़ रहा है वैसे स्पिनर की अपनी भी दोस्तों थोड़ी भूमिका बढ़ती जा रही है। अगला मुकाबला देखोगे तो यहाँ पर देखोगे नौ और दो, और हेड टू हेड के बारे में बात की जाए दोस्तों तो हेड टू हेड दोनों के बीच कोई मुकाबला नहीं खेला गया है। लेकिन मैं पिच के बारे में बता दूं कि मिडिल ओवर्स में स्पिनर इंपैक्ट डाल रहे हैं और जैसा कि आपको पता है कि दोपहर का मुकाबला है, दोपहर के मुकाबले में आपके लिए एक साइड से राशिद खान भी मिलने वाले हैं। और राशिद खान के बारे में आप सभी को पता है कि आजकल बल्लेबाजी भी अच्छी कर रहे हैं, गेंदबाजी तो कर ही रहे हैं, तो अब उसके अकॉर्डिंग आपके लिए कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के भी अच्छे ऑप्शन हो जाते हैं। खैर भाई हम चर्चा करने वाले हैं तो यहाँ पर देखोगे शुभमान गिल, शुभमान गिल का यदि आप देखोगे तो शुरुआत के दो मुकाबलों में अच्छा फॉर्म दिखाया था, लेकिन उसके बाद दोस्तों टोटल आउट ऑफ फॉर्म हो गए। रिद्धिमान शाह ने अड़सठ रन बनाए थे दोस्तों, इंपोर्टेंट प्लेयर आपके लिए हो सकते हैं। आ, दोस्तों लास्ट मैच में बहुत शानदार इनिंग्स खेल कर दी थी, तो ग्रैंड लीग में कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के भी अच्छे ऑप्शन है हो जाते हैं। उसके बाद बात की जाए हार्दिक पांड्या, हार्दिक पांड्या के आप यहाँ पर देखोगे दस रन सड़सठ रन और दोस्तों मतलब बहुत शानदार फॉर्म में है, लेकिन लास्ट के दो मुकाबलों से गेंदबाज गेंदबाजी नहीं कर रहा है। हालांकि लास्ट मुकाबले में इन्होंने कहा था यदि जरूरत पड़ेगी तो मैं गेंदबाजी करूंगा, अदरवाइज गेंदबाजी नहीं करूंगा। लेकिन प्लेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट है, भले ही गेंदबाजी ना करें, बिल्कुल डेफिनेटली आप स्मॉल लीग की टीम में as a captain vice captain भी ट्राई कर सकते हैं। अभिनव मनोहर दोस्तों नीचे बल्लेबाजी के लिए भेजा गया था इन्हें, लेकिन ये कुछ खास नहीं कर पाए। देखोगे यदि तो दो मुकाबले में अच्छी इनिंग्स खेलकर दी, प्लेयर अच्छे हैं दोस्तों, इनिंग्स भी आपके लिए अच्छी खेल कर दे सकते हैं। तो ग्रैंड लीग की उस हिसाब से शानदार चॉइस हो जाते हैं। बात करें दोस्तों यहाँ पर डेविड मिलर के बारे में, डेविड मिलर का आप देखोगे यहाँ पर तो कुछ इनिंग्स अच्छी खेल कर दी है दोस्तों, फॉर्म में अच्छे दिख रहे हैं तो डेविड मिलर को आप अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो, स्मॉल लीग की में ट्राई कर सकते हो टीम में, और ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हो, क्योंकि जो 94 रन की इनिंग्स खेली दोस्तों, यदि कुछ ऐसा कर कर देते हैं तो ग्रैंड लीग में बहुत शानदार ऑप्शन आपके लिए हो जाएंगे। Rahul Tewatia, Rahul Tewatia hit and miss वाले प्लेयर हैं। आपने देखा होगा कि जब बल्लेबाजी आती है दोस्तों तो इनिंग्स खेलते हैं, मैच विनिंग इनिंग्स खेलते हैं, चाहे वो 40 रन की खेली हो या दोस्तों और एक और इनिंग जो 13 रन की खेली थी दोस्तों, वो भी मतलब मैच विनिंग इनिंग्स खेल कर दे रहे हैं। मैच विनर, सबसे बड़े मैच विनर मैं कहूंगा, लेकिन स्मॉल लीग की टीम में इनकी जगह नहीं बनती है दोस्तों, याद रखिएगा। स्मॉल लीग में हम वही प्लेयर लेंगे जो टॉप ऑर्डर में बल्लेबाजी करेंगे और गेंदबाजी भी करेंगे। उसके बाद राशिद खान, राशिद खान ने इकतीस रन बनाए थे दोस्तों, हालांकि विकेट इन्हें नहीं मिला था, लेकिन कल दोपहर का मुकाबला है तो विकेट मिलने की प्रबल संभावना है। इन पर यदि कोई अटैक करेगा तो विकेट इन्हें मिलेगा। हालांकि लास्ट मुकाबले में इनकी ठुकाई भी अच्छी हुई थी, लेकिन जो इनके पुराने टीममेट्स थे अभिषेक शर्मा, उन्होंने ही इनकी दोस्तों लुटिया डुबोई थी। आपके लिए शानदार चॉइस हो जाते हैं। स्मॉल लीग में आप एक रिस्क लेकर कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो, लेकिन ग्रैंड लीग में जरूर आप ट्राई कर सकते हो। अल्जारी जोसेफ अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं दोस्तों, लगभग एक विकेट निकाल रहे हैं और डेथ ओवर में गेंदबाजी करेंगे। राशिद खान मिडिल ओवर्स में करेंगे और एक आधा ओवर डेथ ओवर में करेंगे, लेकिन अल्जारी जोसेफ दो ओवर लगभग डेथ ओवर में गेंदबाजी करने वाले हैं, एक ओवर मिडिल ओवर्स में और एक ओवर दोस्तों ये आपके लिए शुरुआत में करने वाले हैं। यश दयाल, यश दयाल शुरुआत में ज़्यादा गेंदबाजी करेंगे, लगभग दो से तीन ओवर, और दोस्तों मिडिल ओवर्स में भी एक आधा ओवर कर सकते हैं। और बात की जाए लॉकी फर्गूसन, लॉकी फर्गूसन भी डेथ ओवर में करेंगे। लास्ट के मुकाबले में काफ़ी ठुकाई हुई थी, लास्ट लास्ट ओवर में ही इनके में चार सिक्स पड़े थे दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, चार सिक्स इन्होंने लास्ट ओवर में ही खाए थे, तो आपके लिए अच्छी चॉइस यहाँ पर लॉकी फर्गूसन हो सकती है, वो सिर्फ ग्रैंड लीग में। स्मॉल लीग में आप इन्हें अवॉइड कर कर चल सकते हो। मोहम्मद शमी को आप as a captain vice captain भी अपनी स्मॉल लीग की टीम में ट्राई कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, मोहम्मद शमी आपके लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं। लास्ट के मुकाबले में तीन विकेट दो विकेट, मतलब विकेट लेस तो ये रहते नहीं है। दो ओवर शुरुआत में करेंगे और दो ओवर ये डेथ ओवर में करने वाले हैं, तो बिल्कुल डेफिनेटली इन्हें अपनी टीम में कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर ट्राई कर सकते हो। उसके बाद बात की जाए दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन की, तो कोई भी खेलेगा या नहीं खेलेगा उसके बारे में अपडेट आपके लिए टेलीग्राम पर मिलेगी। प्लीज आप टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक आपको टेलीग्राम की वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। उसके बाद बात की जाए दोस्तों यहाँ पर बेंगलोर की संभावित ग्यारह और बैटिंग ऑर्डर के बारे में, तो फैफ डु प्लेसिस एक एवरेज बल्लेबाजी ये कर रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, ना ज़्यादा अच्छी बल्लेबाजी कर रहे हैं और ना ही ज़्यादा ये खराब बल्लेबाजी कर रहे हैं। तो फैफ डु प्लेसिस को आप अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो और एक रिस्क लेकर दोस्तों स्मॉल लीग में आप इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो। उसके बाद विराट कोहली, विराट कोहली दोस्तों इन्हें आप स्मॉल लीग की टीम में भी अवॉइड कर सकते हो।
लेकिन ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो, क्योंकि अभी इनका फॉर्म इतना खराब चल रहा है ना दोस्तों, तो इससे इन्हें ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है। उसके बाद बात की जाए रजत पाटीदार। रजत पाटीदार लास्ट मुकाबला मिला था इन्हें मौका, सोलह रन बनाए थे इन्होंने। प्लेयर आप अच्छे हैं, आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। ग्लेन मैक्सवेल के बारे में बात करें तो शुरुआत तो इन्होंने अच्छी की थी दोस्तों, लेकिन उस शुरुआत को ये लगातार कंसिस्टेंस रूप में नहीं रख पाए। प्लेयर आपके लिए शानदार हैं, ग्लेन मैक्सवेल को आप अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। उसके अलावा बात करें सुयश प्रभुदेसाई के बारे में, तो सिर्फ ग्रैंड लीग की चॉइस है, आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। ग्लेन मैक्सवेल को आप कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करिएगा अपनी स्मॉल लीग की टीम में, इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं दोस्तों ये, तो इन्हें आप इसमें अपनी स्मॉल लीग की टीम में as a captain vice captain try कर सकते हो। उसके बाद बात की जाए दोस्तों यहाँ पर शहबाज अहमद के बारे में, तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर हो सकते हैं। शहबाज अहमद को आप अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो दोस्तों, अच्छी चॉइस आपके लिए हो सकते हैं। दिनेश कार्तिक ग्रैंड लीग की शानदार चॉइस है, बस रन आउट ना हो दोस्तों, ये इन्हें रन आउट होने की बहुत ज़्यादा जल्दी पड़ी रहती है, बस रन आउट ना हो, प्लेयर शानदार हैं, बिल्कुल डेफिनेटली आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हैं। बिंदु हसरंगा आपके लिए दोस्तों ग्रैंड लीग की बहुत शानदार चॉइस है कैप्टन वाइस कैप्टन की। लास्ट मुकाबले में अठारह रन दो विकेट, इससे पहले दो मुकाबलों में विकेट नहीं मिले थे, लेकिन अधिकतर इन्हें विकेट मिलते हैं और डेथ ओवर में भी कुछ ओवर एक कर कर देते हैं, लगभग एक आधा ओवर अपने डेथ ओवर में भी करेंगे। Harshal Patel death over specialist हैं ही दोस्तों, नौ ओवर या नौ ओवर के बाद गेंदबाजी करने के लिए आएंगे, तो इंपोर्टेंट प्लेयर हैं दोस्तों, उसके अकॉर्डिंग आपको ग्रैंड लीग में as a captain vice captain. उसके बाद बात की जाए मोहम्मद सिराज, मोहम्मद सिराज भी आपके लिए ठीक ठाक ऑप्शन हो जाते हैं। लास्ट मुकाबले में विकेट निकाला, उससे पहले विकेट लेस रहे थे, इससे पहले एक एक विकेट, तो आपके लिए डेथ ओवर में लगभग एक से दो ओवर करेंगे और शुरुआत में भी एक से दो ओवर ही करने वाले हैं। जोश हेजलवुड इंपोर्टेंट हैं दोस्तों, इंपोर्टेंट क्यों है? क्योंकि डेथ ओवर में गेंदबाजी करते हैं, उनकी लाइन लेंथ दोस्तों बहुत शानदार है, तो जो जैस जैस हेजलवुड को आप अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। दो विकेट विकेट लेस, फिर चार विकेट, तीन विकेट, एक विकेट, दो ओवर शुरुआत में करेंगे दोस्तों, ये दो ओवर अपने डेथ ओवर में करेंगे। और दोस्तों यहाँ पर कोई भी चेंजेस होगा तो उसके बारे में अपडेट आपके लिए टेलीग्राम पर मिलेगी, प्लीज आप टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। तो चलिए बात करते हैं यहाँ पर हमारी Dream11 Team के बारे में। सबसे पहले आपके पास ऑप्शन अवेलेबल है रिद्धिमान साहा और दिनेश कार्तिक। दिनेश कार्तिक आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो, लेकिन रिद्धिमान साहा को आप अपनी स्मॉल लीग की टीम में ट्राई कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, तो रिद्धिमान साहा को मैं अपनी टीम में ट्राई करूंगा और यहाँ पर आपके लिए कैडेट मैनेजर भी हो जाएंगे। दोस्तों रिद्धिमान साहा को आप बिल्कुल डेफिनेटली ट्राई कर सकते हो। यदि आप कैडेट इशू फेस करते हो तो आप माई फैमिली में डाउनलोड कर सकते हो, लिंक आपके लिए डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। उसके बाद बात की जाए दोस्तों यहाँ पर फैफ डु प्लेसिस को ट्राई करूंगा, शुभमन गिल को और दोस्तों यहाँ पर विराट कोहली को। मैं विराट कोहली को अवॉइड नहीं कर सकता, आप चाहो तो विराट कोहली की जगह डेविड मिलर को अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो, लेकिन मैं तो विराट कोहली को ट्राई कर कर चलने वाला हूं, मैं स्पष्ट बता देता हूं। और संभवतः मैं कैप्टन वाइस कैप्टन भी इन्हें ट्राई कर सकता हूं, कोई बड़ी बात नहीं है। अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर ऑलराउंडर सेक्शन में। ऑलराउंडर सेक्शन में हार्दिक पांड्या, ग्लेन मैक्सवेल दोनों को डेफिनेटली ट्राई करूंगा। उसके बाद आपके पास शहबाज अहमद ट्रम्प कार्ड हो जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, ट्रम्प कार्ड आपके पास शहबाज अहमद हो सकते हैं। क्यों हो सकते हैं दोस्तों, तो उसके अकॉर्डिंग आप इन्हें ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करिएगा, क्योंकि ओवर लगभग दो से तीन करने वाले हैं। उसके अलावा दोस्तों बल्लेबाजी इनकी आई तो ठीक ठाक हिटिंग एक कर लेते हैं। सेम कंडीशन दोस्तों राहुल तेवतिया की है। राहुल तेवतिया भी आपके लिए ग्रैंड लीग में ट्रम्प कार्ड हो सकते हैं। तो दोस्तों एक कुछ प्लेयर हैं और छोटी छोटी टिप्स हैं जो ग्रैंड लीग में आपके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल हो सकती हैं। लेकिन दोस्तों यदि आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। दोस्तों वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। आपको मैं दोस्तों इतनी मुश्किल परिस्थिति में वीडियो बनाकर देता हूं। अब बात करते हैं बॉलिंग सेक्शन में। मोहम्मद शमी, जैसे हेज़लवुड दोनों इंपॉर्टेंट हैं। उसके बाद राशिद खान, इन तीनों को तो मैं बिल्कुल डेफिनेटली ट्राई करूंगा। अब आपके पास ऑप्शन है यहाँ पर हर्षल पटेल है, बिंदु हसरंगा है, मोहम्मद सिराज को यदि आप चाहो तो ट्राई कर सकते हो, आप चाहो तो अवॉइड कर सकते हो। दोस्तों फिलहाल की स्थिति में तो मैं इन दोनों को अपनी टीम में ट्राई कर रहा हूं। यदि कोई चेंजेस करूंगा तो अपडेट आपके लिए टेलीग्राम पर मिल जाएगी। अब बात करते हैं यहाँ पर कैप्टनसी, वाइस कैप्टनसी। जैसा कि मैंने बताया कि दोनों ऑप्शन ए बेस्ट हैं as a captain, vice captain. इसके अलावा दोस्तों मोहम्मद शमी, राशिद खान दो ऑप्शन और हर्षल पटेल तीन ऑप्शन, चार ऑप्शन हो गए और पांचवा ऑप्शन फैफ डु प्लेसिस। हालांकि आपके लिए जो फाइनल कैप्टन वाइस कैप्टन है ना, आपके टेलीग्राम पर मैं अपडेट कर दूंगा। प्लीज आप टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक आपको टेलीग्राम के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।